हलो है दोस्तों वेलकम बेक टुडान डिजिटल उनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का मैं अखिलेश हार्दिक स्वागत करता हूं और आज हमारी क्लास नंबर फोर स्टार्ट कर रहे हैं तीन क्लासे हमारी अलड़ी हो चुकी है और बनेंगे मैस के टीचर की इ प्लेट लिएंट में आपको स्टार सारी क्लासस मिल जाएगी तो वहाँ पर आप यह सब्सेंont पढर आप सबूंद हैı घरित नाप कर चान ये लाकि यकीन मानिए मेरा विश्वास कीज़ेगा आप नि इस तरीके से चीजों को नहीं डिसकस किया होगा जैसे आज हम करने वाले हैं इसलिए आप सभी से मेरी हम्बली रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस क्लास को एंट तक अटेन करें और उसके बाद आपका क्लास आपको कैसी लगी वो आप कमेंड में लेखे ठीक है चलिए तो डिसकस करते हैं सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि अंग्रेजी में sir इसको हम क्या कहते हैं अंग्रेजी में sir इस्थानी अमान को हम कहते हैं इस्थानी अमान को हम कहते हैं place value क्या कहते हैं place value और अब से आगे जितने भी questions में solve करने वाला हूं सभी प्रस्णों में आपको इस place value को में केवल में केवल और केवल क्या लिखूंगा मैं keval और keval short form में PV लिखूंगा PV means place value इस तरह के से देखा जाए कि जाती मान को अंग्रेजी में क्या कहते है तो इसको बोलते हैं sir face value क्या कहते है face value इसी को मैं short form में लिखूंगा FV face value बरोबर है तो आप सभी बहुत ही अच्छे से जानते हैं बहुत ही अच्छे से आप सभी को ये पता है कि place value क्या होती है जैसे मैं बहुत साल पहले बहुत साल पहले एक teacher था बहुत नहीं कह सकते कुछ साल पहले एक student था और आप एक teacher हूँ आप आज student है कल को officer रहेंगे तो आपका जो इस्थान है वो बदला आज आप student है तो हम आपको नाम से पुकार सकते कल को आप officer बन गए तो हम आपको आपके नाम से नहीं बुला सकते आपके नाम के पीछे या हमें sir लगाना पड़ेगा तो आपका place जो है वो बदल सकता है पर face नहीं बदलेगा आज आप जो हो वही चेहरा आपका बाद में भी रहेगा वेसे ही आपने दिखना है तो बात क्या समझ में यहां से कि sir इनसान की place बदल सकती है face नहीं बदल सकता जाती नहीं बदल सकता आप अगर ST, SC, OBC जनरल से भी लॉंग करते हो तो जो आपकी केटेगरी है वही आपकी केटेगरी रहेगी वो आपकी बदलेगी नहीं category means मैं आपको एक example की थूरी बता रहा हूँ कि जाती मान बदलेगा नहीं जो होता है वही जाती मान होगा for example मान लेते हैं sir मैंने एक छोटा सा number लिया मैंने एक छोटा सा number लिया मैंने लिखा 28597 आप सभी को ये visible है sir बिल्कुल visible होगा ठीक है तो 28597 अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि इस संख्या में अगर मैं आपसे sir पूछ लूँ कि इस संख्या में इस संख्या में बताए मुझे दो का face value क्या है face value का मतलब होता है जो दिख रहा है वही उसका face value है वो बदलेगा ने तो 2 का face value दो ही होगा ठीक है अगर इस संख्या में आपसे पूछ लिया जाए इस संख्या में आपसे पूछ लिया जाए sir क्या पूछ लिया जाए आपसे अगर पूछ लिया जाए कि सर मुझे 2 का face value और place value दोनों बताओ आपसे 8 का भी पूछ सकता है आपसे 5 के बारे में पूछ सकता है आपसे 9 के बारे में पूछ सकता है आपसे 7 के बारे में पूछ सकता है हाँ या ना तो एक एक को डिस कर सकते आपसे 2 का पुछा है, तो 2 का face value, मैं फिर कह रहा हूँ, जाती मान नहीं बदलता, जो face है, जो दिख रहा है, वही आपको लिखना है, तो 2 कैसा दिखता है, 2 जिसे दिखता है, तो इसका जाती मान 2 हो गया, ऐसे 8 का जाती मान कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 5 का जाती मान क हीतना हो जाएगा और 7 का जाती मान 7 हो जाएगा पर प्लेज में कि ठीक है सब्सक्राइब बदल किक अपकर दो का झाजार और डस हजार हो जोड़ार 2021 10, 100, 1000 और 10,000, that means इसका जो है वो 10,000 वाला वेल्यू है, तो आप क्या करोगी, जब प्लेस वेल्यू निकालोगे तो केवल वो नंबर लिखो और उसके पीछे सब 0 लगा दो, पीछे वाले नंबर में क्या जाएंगे, 0, तो इसका प्लेस वेल्यू हो गया 20,000, ऐसे ही 8 का प्ल 500, वो सेकड़े के स्थान परे, 9 का वेल्यू क्या हो जाएगा 90, और 7 का हो जाएगा 7, ठीक है, तो यह हो गया प्लेस वेल्यू, इसका प्लेस क्या है, इकाई है, इकाई मतलब 7 गुणा इकाई, इकाई मतलब होता है 1, तो 7 एकम 7, दहाई मतलब होता है 10, तो 10 नाम 90, तो ना 10,000 तो 20,000 तो यह इनका क्या हो गया प्लेस वेल्यू अब इस नंबर में इस दो का प्लेस वेल्यू यह है हो सकता है किसी और नंबर में दो किसी और जगह हो तो उसका प्लेस बदलेगा पर फेस यहां भी वही रहेगा वहां भी वही रहेगा इतनी बात क्लियर हो गई एक और चीज नोट करने वाली क्या है सर most important है चीजों को थोड़ा-thोड़ा धियान देते रहे न ठीक है एक नोट करने वाली चीज ये है कि 21 थान का जो नंबर होता है जिसे 21 थान पर क्या है यहां पर साथ है तो 21 थान पर जो नंबर है उसका प्लेस वेल्यू और फेस वेल्यू दोनों बराबर होता है इकाई स्थान पर जो नंबर है उसका प्लेस वेल्यू और फेस वेल्यू दोनों के दोनों क्या होते बरोबर होते जो प्लेस वेल्यू होगा वही फेस वेल्यू होगा मतलब किसी संख्या में इकाई स्थान के प्लेस सली क Springs का अब एक बार कुछ चोटी चोटी चीज़ और डिसकस कर लेते हैं सभी बच्कों को बहूत अच्छे से पता है में लिखा 2897.536 सारे के सारे बच्चे बहुत अच्छे से जानते हैं सर ये होता है इकाई क्या होता है इकाई सर ये होता है दहाई सर ये होता है सेकडा सर ये होता है हजार बोलो हां या ना सर सब को बहुत ही अच्छे से ये चीज़ पता है कि ये चीज़ बोलते हैं इसको इसको क्या बोलते हैं सर यह होता है आपके पाद दसांख क्या होता है दसांख इसको बोलते हैं सतांख क्या बोलते हैं इसको सतांख और इसको बोलते हैं सहस्तरांख तो आप में से बहुत सारे प्रिय छात्र एसे होंगे जिनको ये बाते सायद पता नहीं हो उम्मीद है नहीं पता थी पर आपसे आपको आगे पता होनी चाहिए कि दसंबलों के बाद जो होता है उसको दसांग, सतांग और सहस्तरांग कहते हैं और इतने में हमारा काम हो जाना है ठीक है तो इकाई एक ही होता है इधर दहाई सेकड़ा हजार इधर इकाई, इकाई के बाद देश्री मल के जो बाद नमबर आएंगे उसको बलेंगे दसांग, सतांग और सहस्तरांग अब इसका मतलब क्या होता है अगर इस सवाल में भी मैं आपसे पूछ लूँ कि सर दो का प्लेस वेल्यू बताओ, और फेस वेल्यू भी बताओ, ठीक है, दो का हमें क्या बताना है, प्लेस वेल्यू भी बताना है, मतलब इस्थानी मान बताना है, और जाती मान भी बताना है, फेस वेल्यू भी बताना है, हाँ है ना, तो दो का, प्लेस वेल्यू क्या हो जागा ज कि ऐसे ही 3 का और एसे ही 6 अधिया दो आप बात बताएं शर इन सब करफिय को कि बताएं आप बताएं इन सभी का प्लेस वेलीenta लीज विबताना है और फेस वेलू भी आपको बताना है तो वीडियो को पोस्ट करो और सांती मनसे देखो कि क्या आप इनके आंसर दे पाओगे ठीक है सांती मनसे चीजों को आप देखें क्या हम इनके आंसर दे पाएंगे तो आप खुद पहले सारे answer दे के दे को फिर आप answer मेज करना कि कितने answer आपके सही है और कितने answer आपके जो है वो सही नहीं है धिक है तो पहले एक बार सांतिमन से आप चीजों को खुद करें फिर मैं आपको आगे discuss करता हूँ चीजों को चली अब बताना आप लोग ठीक है चली तो यहाँ पर अगर दो को देखें तो दो का स्थान जो हजार है मतलब इसका जो place value होगा वो हगा 2000 ठीक है 8 सेकड़ा मतलब इसका place value होगा 800 9 दहाई मतलब place value होगा 90 और 7 इकाई मतलब 7 अब मेरी बात बड़ी ध्यान समझना जब हमने इसको लिखा देखो पीछे हम 0 लगाते जाते हैं क्या लगाते जाते हैं 0 दो का इस्थानी मान पुछा तो 2 लिग दिया और बाकी क्या लगा दिया 0 ठीक है दिवाइड होने लग जाएगा वापस क्या होगा दिवाइड मतलब इसका जो प्लेस मिली होगा वो क्या होगा पांच बटे 10 या होगा पांच बटे 10 या फिर इसी को में लिख सकता हूँ 0.5 ठीक है इसका प्लेस मिली क्या होगा 0.006 कहने का मतलब यह है कि इकाई दहाई दहाई मतलब गुणा में 10 तेकड़ा मतलब गुणा में 100 1000 मतलब गुणा में 1000 और दसमलों के जब इधर आओगे तो दसांक मतलब दसांक मतलब बटे में 10 सतांक मतलब बटे में 100, सहस्तरांक मतलब बटे में 1000, इसका मतलब होता है 10, इसका मतलब होता है 100, इसका मतलब होता 1000, पर ये सब बटे में लगेंगे, कहां लगेंगे, बटे में, अपॉन में, तो उनका ये वेल्यू आएगा, मतलब अगर हमें 5 का प्लेस वेल्यू चाहिए, तो हम क्या लगा देंगे 0.5 तीन का place value चाहिए तो 0.03 6 का place value चाहिए तो 0.006 जिसका place value चाहिए केवल उसी को लिखना है बागी सब क्या हो जाएगा 0 अब face value क्या होता है सर face value जो दिख रहा है वो clear वो तो बदलेगा नहीं जातिय मान नहीं बदलेगा place value मतलब होता है इस्थानिय मान है ना ये पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ और face value का मतलब होता है जातिय मान बरो बरे इसका मतलब होता है जातिय मान अब जातिय मान 2 का जातिय मान क्या होगा सर 2, 8 का जातिय मान 8 नौ का जातिमान नौ साथ साथ जैसा दिखता है पांच पांच जैसा दिखता है तीन जैसा दिखता है और छे छे जैसा दिखता है बस कहानी खतम तो यहां पर यह जो तो साथ यह कौन सा इकाई अंग था यह कुंज था ईकाई और मैंने आपसे कहा था कि 21 स्थान वाले अंग का इस्थानी मान और जाती मान दोनों बराबर आता है इसका अंतर्जीरो आता है तो यह आपको याद है तो I hope कि आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होगी और ये इस्थानी मान जाती म एक्जाम से हैं उन पर इच्छाओं में इन चीजों में से कुछ ना कुछ आपको देखने को मिल जाएगा और 99.99% का solution नहीं कर पाएंगे इसलिए आपको भीड से अगर आगे निकलना है तो थोड़ा सा आपको फोकस के साथ चीजों को समझना पड़ेगा ध्यान से देखना पड़ेगा ठीक है तो विडियो पोस्ट करके आप नोट कर सकते हैं या फिर में उडान डिटल के एप पर यह नोट्स अप्लोड करवा दूँगा वहां से भी आप नोट्स अप्लोड है नोट्स बना सकते हैं च सतांक किसको बोलते हैं सबसे पहले यह देखो सर सतांक होता है दसमलो के बाद दूसरा नंबर दसमलो के जस्ट बाद वाला नंबर क्या होता है दसांक होता है फिर क्या होता है सतांक फिर होता है सहस्तरांक तो हमसे इस प्रस्ट में क्या पूचा है हमसे पूचा है सतांक मत सब्सक्राइब कौन सा सर यह वाला इसको बोलेंगे सथांक आठ से मतलब है यह दसांक है और यह सथांक है तो सथांक का इस्थानी मान सर सथांक का इस्थानी मान क्या हो जाएगा सतांक का इस्थानी मान हो जाएगा 0.08 बोलो हाया ना इसका इस्थान कुन सा ये वाला है जी तो बाकि सब 0 हो जाएगा तो 0.08 इस्थानी मान का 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 मतलब क्या होता है सर गुणा का का मतलब क्या होता है गुणा बरोबर है हजार से गुणा कर सब एक दो तीन असी आ जाएगा कितना जाएगा सर असी कौन बच्चे इस है जिनको यह नहीं आता है तो वो थोड़ासा चीज़ों को खुझ से सीखें या यूटूब पर कहीं और या गूगल पर देखें आपको यह चीज़ें वहाँ पर किसी number में multiply करने में क्या changes आता है वह आपको बताया जाएगा तो सीखने के कोसिज करें इसका multiply करने की बज़ाए चीजों को सीखने कोसिज करें जब इसका multiply करने हैं तीन जीरो है तो दसमलों बाट को सॉला आया पूछ रहा है किस इस्थान वाले अग्क का पूर्ण वर्ग अभान सान चार, पर मज़ा आपको, ठीक है, मज़ा क्या आएगा सर, ऐसे questions आपको आने चाहिए, question का जो solution है, वो बहुत ज़्यादा tough नहीं है, बट चीज़ें अगर आप समझ पाए, अगर इसकी language समझ पाए, तो आपके लिए असान होगा, maximum बच्चे ये चीज़ें नहीं समझ पाते, इसलिए आपको ये वीड मेरी बात बड़ धिहान समझ पहले, इस सवाल को समझने से पहले, इस सवाल को, इसके answer को समझने से पहले, इसके solution को समझने से पहले, हम एक छोटी सी चीज़ को समझ लेते, जिसे मैंने लिखा हूँ, 250, अगर मैं कहूँ कि 2 का स्थानी मान, ठीक है, 2 का place value क्या हो जाएगा सर, 2 का place value हो गया 200, ठीक है, 5 का place value क्या हो गया सर, 5 का place value हो गया 50, ऐसे 2 का place value क्या हो गया सर, 2, तो मैं क्या कह रहा हूँ, कि इस संख्या के सभी अंकों के स्थानी मान, ये इसका स्थानी मान, ये इसका का योग, अगर हम सभी अंकों के स्थानी मानों को योग करें, तो हम क पढते हैं कि सर वापस वही नंबर आ जाता है वापस वही नंबर आता है तो आपको यह हमेशा धिहान रखने हैं आपको वहाँ पर है ज jeste निक्रना आपको स््मार्ट वक करना है आपको कहने का मतलब यह है कि अगर हमें दो ही अंक का पूछा है तो केवल वो दो अंक लिखो बागी को जीरो लिख दो तो आपका यह आ जाएगा तो यहां तक आपको चीजे किलियर होगी मैं क्या कह रहा हूं कि कोई भी बड़ा सा नंबर है और अगर आपसे पूछा है कि इस नंबर में सभी अंकों के इस्थानी मानों का योग निकालो तो आपको सभी अंकों के इस्थानी मान निकालना पड़ेगा फिर उनकों जोड़ने पर आप पाओगे कि वापस वही नंबर हमें मिल गया जिसके हम इस्थानी मान निकाल रहें, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आगे से ध्यान रखेंगे कि अगर मुझे किसी भी संख्या के स्थानी मानों को निकालना और उसका योग करना है तो निकालने के जोतने हैं, डाइरेक्ट बोलोगी, यही अंसर आएगा यही का यही आपको वापस मिल जाएगा, अब आप समझो यह कह रहा है कि इस संख्या में सभी अंकों की स्थानी मानों का योग तो सर सभी अंकों की स्थानी मानों का योग क्या हो जाएगा, सर वो तो यही का यही हो जाएगा ठीक है, ट्रिपल नाइन 0.999 और जाती मानो जाती मान क्या होता है सर जात क्या होती ही वो नहीं बदलेगी जो है वही रहेगी तो 99 जैसा दिखता है ऐसे कितने 9 दिख रहे है आपर 6 तो जाती मानो हो जागा 9 कितनी टाइम से 6 टाइम तो नमी छेंग 4 9 6 आप 54 के योग का अंतर सर इसके जाती मानो का योग किया इस 9 का जाती मान 9 इस 9 का जाती मान 9 ये 9 कैसा दिखता है 9 जैसा सारे 9 जैसे ही दिखते है तो सबका जाती मान 9 हो गया 9 नो कितनी बार है 6 बार इनको जोड़ोगे तो कितना आएगा 54 54 और इनका क्या निकालना हमें अंतर 54 और हमसे पूछा इसका अंतर ठीक है ना तो आप देख लो सर माइनस करेंगे तो आंसर आगा 999 यहां पर पॉइंट है नाइन माइनस 54 हो जाएगा और नाइन माइनस 54 हो जाएगा और यह नाइन तो आंसर आगा 945 दसंब्लों 945 ऑप्सन भी तो बड़ा सवाल नहीं था छोटे सी चीज थी पर आपको वो चीज़ें क्लियर होगी तो आप कर पाऊगे अधरवास आपको दि यह कहानी खतम हो जाएगी आप अच्छे से इस टॉपिक को कवर कर चुके होंगे तो आईए समस्ते हैं इस सवाल को देखे जरा है के स्थानी मानों का योग सर छे कहां कहां पर है सर छे यहां पर है और छे यहां पर है तो इसका स्थानी मान का योग क्या हो जाएगा सर जो बाक ये सबको 0 लिखतो। ये भी 0.00 0.06 ये हो गए जितने भी 6 उस नमबर में दिख रहे हैं, उनके इस्थानी मानों का योग जो आ गया ये आ गया ठीक है? और, नव के स्थानी मानों का योग, अब 9 के स्थानी मान का है मानों के योग का बिजाए अब इनको योग करो इनको क्या करेंगे हम योग करेंगे जब इसका योग करेंगे तो आंसर मिलेगा 690.0906 तो हमने जब इनका योग किया तो यह आ गया अब यहाँ पर एक नई कहानी क्या आ गई यहाँ पर नहीं कहाने कि बिजांक, बिजांक का मतलब होता है, सर मैंने लिखा हुआ है, digit sum, बिजांक का मतलब क्या होता है, digit sum, मतलब इसका जो आंसर आया है, उसका digit का sum निकालो, तो digit sum निकालोगे, तो कैसे निकालोगे, देखो जारा, सर, 6 और 9, 15, 15 और 15 टोटल कितना है, आपका digit sum, ds, ठीक है, बिजांक, क्या बोलते हैं, इसको, बिजांक बोलते हैं, तो आपने इस सवाल का भी आंसर बड़ी आसानी से दिया, और आंसर क्या है, आपका 3 आया, आंसर क्या आगया, 3, पोस करो, वीडियो करो, सांतिस देखो, खुच से सॉल करने कोसिस करो, क तो यहां पर लिखा है कि सहस्तरांक के इस्थानी अमान का, 10 की घाच, 4 गुना, अब देखो, सहस्तरांक का आप समझते हो, किसको बोलते हैं, सहस्तरांक, सर यह दसांक है, यह सतांक और सहस्तरांक है, तो सहस्तरांक का इस्थानी अमान, इस्थानी अमान मतलब क्या हो है तो यह हो गया स्वास इस्थानिय मान का क्या करना है इसको 10 नियुद कर imply संप्सित दसकफी इस twice करूए अब मुझे बताओ कि अगर में इसको 10 क स्थानिय मान की योगफल से गुणा करें अब इसमें चार ढूंडो चार के स्थानीमान यहां ठीक है हमें क्या करना है चार के स्थानीमान सर चार यहां पर है और चार यहां पर है तो चार का स्थानीमान क्या हो जाएगा सर चार का जो स्थानीमान हो जाएगा ठीक है वो हो जाएगा 40 40 देखो ज़रा ये 4 भी रहेगा ये 4 भी बागी हो जाएंगे 0 तो इसका इस्थानिमान का योग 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 अगया 4 के स्थानिमानों की योगफल से गुणा गरें अब वो कह रहा है इसको इससे गुणा करें थिक है और लास्समें, जीरो कितने और रहे, किये वाला और ये और किये वाला, दो 0 आएंगे सर, आ गया, कर दिया कुना, अब बोल रहा है, कर दिया जाए तो प्राप्त परियुद परियुद अगर में इसका digit sum करने चलूँ अगर मैं इसका digit sum करने चलूँ तो 8 और 2 10 8 और 2 10 10 और 10 20 तो जो बिजांक आ गया जो बिजांक का गया वो कितना आ गया 20 बिजांक कितना आ गया 20 ठीक है नहीं पर 20 को भी जोड़ोगे तो आंसर कितना आएगा 2 ठीक है 2 और 0 20 मतलब 2 0 2 0 को जोड़ोगे तो 2 आएगा अब बिजांक नहीं पुछा हमसे इस बिजांक का परमांक पुछा अब परमांक क्या होता है परमांक क्या होता है सर अगर बिजांक अगर बिजांक दो है तो परमांक होगा 8 इस चीज को समझते हैं इस चीज को समझते हैं मुझे पता आप कुछ क्लियर नहीं हूँ बिजांक अगर दो है तो परमांक 8 होगा समझ ना जरा जैसे मानलो बिजांक अगर 3 हो तो परमांक क्या होगा 7 अगर बिजांक तीन हो तो परमांक होगा साथ, अगर बिजांक छे हो तो परमांक होगा चार, अगर बिजांक पांच हो तो परमांक होगा पांच, अगर बिजांक एक हो तो परमांक होगा नो, आपको समझ में आगए कहानी क्या है, सर बिजांक जो भी है उसमें हम क्या जोड दिए तो दस का परम्हांग है तो अगर यह का परमांक पूचा है तो अंसर होगा दो अगर नौ का परमांग पूचह लम पूचह तो अंसर आगए एक ठीक है तो I hope कि आपको परमांग जो है वो समझ में आ गया होगा इसमें हमसे परमांग पूछा था आईए आगे का सवाल को देखते हैं आगे का प्रश्न देखते हैं बहुत ही जबदस तगड़ा सवाल है अच्छा सवाल है बस छोटा सा मिस्प्रिंट है हैं पर उसको आ अटाके यहां पर लिखना 0.0005 ठीक है यह option में correction आप करेंगे तो अब आप से इस सवाल में क्या पुछा है जड़ा देखिएगा और आप सभी से मेरी request हैं कि पहले आप अपना दिमाग लगाएं है ना जो आपने अभी तक सीखा था उसके basis पर इसका answer देने की कोशिस करें क्या answer आएगा सर बताने की कोशिस करें क्या पुछा है एक नंबर दिया है 555.5555 में 5 का इस्थानिमान अब आप कहोगे सर 5 का इस्थानिमान तो हम बता देंगे पर सर कौन सा 5 ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला या ये वाला या ये वाला तो हमने क्या क्या हमें नहीं पांच का इस्थानीमान क्या होगा सर 50 हो जाएगा तीसरे वाले पांच का इस्थानीमान इकाई पे तो 5 हो जाएगा सर इसका इस्थानीमान क्या हो जाएगा सर 0.5 हो जाएगा फिर इस्थानीमान हो जाएगा 0.05 फिर इस्थानीमान हो जाएगा 0.005 अब आप सोचो कि अगर यह सारे answer है मेरे पास, 5 के स्थानिमान निकालने निकला, तो यह सारे answer है, पर जब मैं answer check करने गया, क्या आपके option में 500 है, बिलकुल नहीं, तो यह answer तो है नहीं, क्या आपके option में 50 है, बिलकुल भी नहीं, क्या आपके option में 0.05 है, बिलकुल नहीं, क्या आपके option में 0.05 है, हा यहीं आंसर हमारे पास आगया जीरो पॉइंट जीरो फाइब बताएं कैसा लगा आपको यह सवाल तो आगे हम डिस्कस करते हैं ठीक है सायद उमीद है कि आपको यहां तक की चीज़े बहुत अच्छे से कवर होगी होगी और यह था आपका एक छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा टॉपिक इस्थानी मान और जाती मान जिसको हमने जीरो से हीरो लेवल तक टच किया उमीद है आपको चीज़े समझ में आई होगी तो यह वाला जो नोड से आपको उडान डिचल के एप पर मिल जाएगा ठीक है वहां से आप यह नोड दाउनलोड कर ले और इस टॉपिक का टेस्ट भी आपको मिल जाएगा तो वह टेस्ट देखिया आप यह अनालिसिस कर सकते हैं कि हमें कितनी चीज़ें कवर हुई है ठीक है तो चलिए थैंक्यू मिलते हैं अगली वीडियो में